Hello student, today discuss profit and loss next video. हम इसके तीन वीडियो अपलोड कर चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो पहले उनको देखें, उसके बाद आज वाले वीडियो को देखें। Question number 10, an almirah was bought for 14,360 rupees. Rupees 240 rupees was spent on its transport. What price, what price should be sold to gain of 15%? ये अलमीरा है, ये 14,360 रुपीज की परचेज की और वहां से परचेज करने के बाद में अपने लेके आए घर पे तो 240 रुपीज क्या हुआ, ट्रांसपोर्ट चार्ज हुआ। तो बताओ इसको कितने रुपए में उसने सोल्ड किया, बेचा, 15% क्या हुआ, गेन हुआ। तो स्टार्ट करें। टोटल इन्वेस्टमेंट क्या करेंगे, टोटल हमारी ये परचेज की, उसके बाद ये घर लेके आने का जो ट्रांसपोर्ट का जो चार्ज लगा वो लगा, तो टोटल लिखेंगे हम, टोटल इन्वेस्टमेंट ऑन अलमीरा कितना रुपए होगा, रुपीज हो जाएगा 14,360 प्लस में 240, 240 दोनों को प्लस कर दें, 0 0, 4 प्लस 6 10, 1 करी 2 प्लस में 3, 2 प्लस में 3 5 और 1 करी 6 और 4 और 1 रुपीज। ये हमारी क्या होगी, कॉस्ट प्राइस 14,600 क्या होगी, कॉस्ट प्राइस। अब हमें क्या निकालना है, सेलिंग प्राइस निकालना है। गेन कितना है, प्रॉफिट कितना है, 15%। तो सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला हम लगाएंगे, सेलिंग प्राइस एसपी क्या निकालेंगे, एसपी इज इक्वल टू क्या होता है, 100 प्लस में प्रॉफिट परसेंटेज अपॉन में हंड्रेड और मल्टीप्लाई में कॉस्ट प्राइस, तो हंड्रेड प्लस में गेन हमारा प्रॉफिट कितना है फिफ्टीन परसेंट प्लस में फिफ्टीन अपॉन में हंड्रेड और मल्टीप्लाई में कॉस्ट प्राइस क्या है फोर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अभी हंड्रेड प्लस में फिफ्टीन क्या होगा one hundred fifteen, one hundred fifteen upon में हंड्रेड मल्टीप्लाई में fourteen thousand six hundred, two zero से टू जीरो कैंसिल, नीचे हमारे कुछ भी नहीं बचा, ऊपर बचा वन हंड्रेड फिफ्टीन का मल्टीप्लाई कर देंगे वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स से, तो इनका मल्टीप्लाई हम कर देंगे, इनका मल्टीप्लाई आएगा हमारा sixteen thousand seven hundred ninety. किसका मल्टीप्लाई किया है वन हंड्रेड फिफ्टीन का मल्टीप्लाई वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स से। ये हमारे क्या आ गया, ये हमारा आ गया सेलिंग प्राइस। क्या आ गया, सेलिंग प्राइस आ गया। ये हमारे क्या आ गया सेलिंग प्राइस। देखो अलमीरा को हमने इतने रुपए में परचेज किया था, ये ट्रांसपोर्ट का चार्ज हो गया, तो हमारा टोटल जो हो जाएगा कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा, यानी जो हमने खरीदा और हम उसको लेके आए ट्रांसपोर्ट के द्वारा, तो टोटल हमारे क्या हो जाएगा सीपी फोर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड क्या हो गया कॉस्ट प्राइस हो गया ना। प्रॉफिट दे रखा है फिफ्टीन परसेंट, तो प्रॉफिट दे रखा है तो हम सेलिंग प्राइस निकाल देंगे हंड्रेड प्लस में प्रॉफिट परसेंटेज अपॉन में हंड्रेड मल्टीप्लाई में कॉस्ट प्राइस, तो हमने निकाल दिया हमारा ये वन हंड्रेड फिफ्टीन अपॉन में हंड्रेड, ये क्या होगा कॉस्ट प्राइस, तो कैंसिल कर दिया और नीचे हमारे कुछ नहीं बचा, ऊपर बचा one hundred fifteen multiply one hundred forty six, तो मल्टीप्लाई कर दिया, सेलिंग प्राइस हमारे क्या आ गया sixteen thousand seven hundred ninety rupees. Question eleven, an electrician sell a room heater for three thousand two hundred twenty rupees, gain one by six of its cost, cost price, find his gain percentage. Gain होता है किसके ऊपर, कॉस्ट प्राइस के ऊपर, और फाइंड क्या करना है कॉस्ट प्राइस, और ये इसने क्या कर दिया सोल्ड कर दिया रूम हीटर, तो हम क्या करेंगे कॉस्ट प्राइस हमारे पास नहीं है ना, तो लेट करेंगे कॉस्ट प्राइस। क्या करेंगे, ये हमारा हीटर है और इसने सेल कर दिया three thousand two hundred twenty rupees का, Gaining one by six of its cost price, find his gain percentage. क्या फाइंड करना है? गेन परसेंटेज। तो यहाँ लेट करेंगे, लेट कॉस्ट प्राइस लेट करेंगे, हमारे पास कॉस्ट प्राइस नहीं है। Let the cost price be X, be X कर दें हम। उसके बाद then gain कितना हो जाएगा? गेन हमारा है one by six, then profit हमारा क्या हो जाएगा? प्रॉफिट या गेन, गेन हमारा हो जाएगा X by six, X upon में सिक्स। उसके बाद हम क्या निकालेंगे? सेलिंग प्राइस निकालेंगे। सेलिंग प्राइस निकालने का फॉर्मूला, सेलिंग प्राइस जब हमारे पास कॉस्ट प्राइस हो और हमारे पास प्रॉफिट हो तो हम कैसे निकालेंगे? सेलिंग प्राइस हम निकालेंगे cost price, cost price plus में क्या कर देंगे? प्रॉफिट। ये रुपीज में है तब है फॉर्मूला, अगर आपने फॉर्मूला याद किए थे तो सेलिंग प्राइस कैसे निकालेंगे? कॉस्ट प्राइस प्लस में प्रॉफिट, ये हो जाएगा हमारा। तो हमारे पास कॉस्ट प्राइस क्या है? एक्स है, प्लस में प्रॉफिट क्या है? गेन प्रॉफिट है वन बाई सिक्स, नहीं सिक्स एक्स बाई सिक्स, ये हो गया हमारा। इसका हम क्या करेंगे? एलसीएम लेंगे यहाँ से, सिक्स एलसीएम आ गया, सिक्स आ गया, ये हो जाएगा। यहाँ वन सपोज कर लें तो ये सिक्स आएगा और ऊपर मल्टीप्लाई तो सिक्स एक्स हो जाएगा, सिक्स एक्स प्लस में ये एक्स हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा रुपीज सेवन एक्स अपॉन में सिक्स, यानी six x plus one x, seven x हो गया। ये हमारा क्या आएगा? सेलिंग प्राइस आएगा। और एक सेलिंग प्राइस हमारे पास गिवन है, सेलिंग प्राइस हमारे पास गिवन है, एक हमने निकाल दिया। हम लिखेंगे selling price three thousand two hundred twenty rupees हमारे पास है। ये क्या हमारा गिवन है, दे रखा है, ये गिवन है। इसके इक्वल एक हमने निकाल दिया है सेवन एक्स अपॉन में सिक्स हमने ये फाइंड किया है, तो इसके इक्वल रख दें दोनों को। ये भी सेलिंग प्राइस है, ये भी सेलिंग प्राइस है, सेवन एक्स अपॉन में सिक्स। अब हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे।
Three thousand two hundred twenty rupees. अब ये हमें एक्स फाइंड करना है, तो एक्स हम यहाँ ले आए तो ये हमारा जो ऊपर है नीचे डिवाइड में चल जाएगा ना, तो सिक्स हमारे कहाँ जाएगा, इसको इधर लेके आएँगे, सिक्स ऊपर और सेवन हमारा नीचे। इसको कैंसिल कर दें, सेवन से सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फोर जा, यहाँ थर्टी टू में ट्वेंटी एट माइनस किया फोर बचा और ये टू फोर्टी टू हो गया, फिर सेवन सिक्स जा कट गया। अब नीचे हमारे कुछ भी नहीं बचा, ये हमारा एक्स की वैल्यू क्या आ गई, फोर हंड्रेड सिक्सटी का सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री कैरी और सिक्स फोर जा ट्वेंटी सेवन ना ट्वेंटी फोर प्लस में three carry twenty seven rupees. ये हमारा क्या आ गया, ये हमारा आ गया सेलिंग प्राइस। नहीं, सेलिंग प्राइस नहीं आया हमारा, ये ये हमारा क्या आ गया कॉस्ट प्राइस। सेलिंग प्राइस हमारा गिवन है तो हम क्या करते हैं, अब गेन परसेंटेज निकालना है ना, तो हमारे पास कॉस्ट प्राइस दे रखा था, कॉस्ट प्राइस था हमारे पास सीपी, हमारे पास कॉस्ट प्राइस है ये रहा two thousand seven hundred sixty rupees और सेलिंग प्राइस हमारे पास गिवन है three thousand two hundred twenty rupees. अब यहां से क्या हुआ, कोई चीज हमने two thousand seven hundred sixty rupees में परचेज की और three thousand two hundred twenty rupees में क्या कर दी, सोल्ड कर दिया, बेच दिया, तो हमें प्रॉफिट हुआ ना, कम रुपए में खरीदी ज्यादा हम क्या कर दी, बेच दी। तो प्रॉफिट क्या कैसे निकालेंगे, प्रॉफिट निकालेंगे selling price minus cost price. तो सेलिंग प्राइस हमारी है three thousand two hundred twenty minus two thousand seven hundred sixty, तो प्रॉफिट हमारा क्या आएगा, four hundred sixty rupees, four hundred sixty rupees. हमें क्या फाइंड करना है, प्रॉफिट परसेंटेज फाइंड करना है, गेन परसेंटेज फाइंड करना है। तो प्रॉफिट परसेंटेज हम कैसे निकालेंगे, प्रॉफिट फोर हंड्रेड सिक्सटी अपॉन में कॉस्ट प्राइस हमारी क्या है two thousand seven hundred sixty rupees और मल्टीप्लाई में हंड्रेड, तो जीरो से जीरो कैंसिल, टू से काटेंगे टू टू जा और टू थ्री जा, इसको टू से काटेंगे टू वन जा टू थ्री जा और टू एट जा। अब ये नहीं कटेगा, ये कट जाएगा टू से, टू से काटेंगे फिफ्टी और इसको टू से काटेंगे टू सिक्स जा टू नाइन जा। अब ये ट्वेंटी थ्री थ्री जा करते ना, ट्वेंटी थ्री थ्री जा होता है सिक्सटी नाइन, ऊपर क्या बचा फिफ्टी और नीचे हमारा थ्री, इसको हम डिवाइड करेंगे तो सिक्सटीन कंप्लीट टू अपॉन में थ्री परसेंट हमारे क्या आ गया, प्रॉफिट आ गया हमारा। Sixteen complete two by three percent profit आ गया। तो ये हमारा आंसर आ गया। हमने क्या निकालना था इसमें, प्रॉफिट परसेंटेज निकालना था, तो यही हमने फाइंड कर दिया है। देखो इसको दोबारा एक्सप्लेन करें, इसके में क्या था, सेलिंग प्राइस गिवन थी और गेन यानी प्रॉफिट गिवन था ऑफ इट्स कॉस्ट प्राइस का, और गेन परसेंटेज निकालना था। तो हमारे पास कॉस्ट प्राइस नहीं थी, हमने क्या लेट किया, एक्स लेट किया, और उसके बाद में गेन हमारा हो जाएगा एक्स अपॉन सिक्स। फिर हम क्या निकालेंगे, हम यहाँ से निकालेंगे सेलिंग प्राइस। तो सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला होता है कॉस्ट प्राइस प्लस में प्रॉफिट। तो कॉस्ट प्राइस हमारी एक्स है और प्रॉफिट हमारा एक्स अपॉन में सिक्स है। तो ये हमने क्या निकाल दिया, सेलिंग प्राइस हमारा आ गया सेवन एक्स अपॉन में सिक्स। एक सेलिंग प्राइस हमने निकाल दिया, एक हमारा गिवन है, दोनों इक्वल रख दें क्या निकल जाएगा, कॉस्ट प्राइस। तो दोनों के इक्वल रखा तो हमारा क्या आ गया, कॉस्ट प्राइस। अब कॉस्ट प्राइस हमारा आ गया, सेलिंग प्राइस हमारा गिवन है तो हमने यहाँ से निकाल देंगे। अब ये हमारा कॉस्ट प्राइस है और ये हमारा क्या है, सेलिंग प्राइस है। तो यहाँ से हमें क्या निकालेंगे, प्रॉफिट हुआ ना, परचेज की हमने two thousand seven hundred sixty rupees की और सेल कर दिया three thousand two hundred twenty rupees की, तो प्रॉफिट कितना होगा, फोर हंड्रेड सिक्सटी रुपीज का। प्रॉफिट परसेंटेज निकाल देंगे, प्रॉफिट अपॉन में कॉस्ट प्राइस मल्टीप्लाई में हंड्रेड, तो प्रॉफिट परसेंटेज हमारा कितना आ गया, सिक्सटीन कंप्लीट टू अपॉन में थ्री परसेंट। तो ये हमारा अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a man sold two radio at four thousand eight hundred each, one he gain twenty percent, gain होता है ट्वेंटी परसेंट का एक रेडियो पे, and on the other he loss, loss होता है twenty percent. Find the gain और loss percentage in the whole transaction. Two radio है four hundred, four thousand eight hundred rupees के ईच है, वन पे होता है गेन ट्वेंटी परसेंट का, अदर पे ट्वेंटी परसेंट का लॉस होता है। तो बताना है गेन और लॉस परसेंटेज होल ट्रांजैक्शन। तो हम क्या करेंगे, पहले फर्स्ट रेडियो, रेडियो क्या दे रखा है, सोल्ड यानी सेलिंग प्राइस दे रखी है, सेलिंग प्राइस हमारी दे रखी है, selling price four thousand eight hundred rupees. उसके बाद फर्स्ट पे क्या दे रखा है, गेन ट्वेंटी परसेंट क्या दे रखा है, प्रॉफिट या गेन ट्वेंटी परसेंट का दे रखा है गेन। यहाँ से क्या निकाल देंगे? कॉस्ट प्राइस निकाल देंगे। क्या फाइंड करेंगे? कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला होता है हमारा हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड प्लस में प्रॉफिट परसेंटेज और मल्टीप्लाई में सेलिंग प्राइस। तो हंड्रेड अपॉन में क्या करेंगे हम, हंड्रेड प्लस में ट्वेंटी, हमारा प्रॉफिट गेन क्या है ट्वेंटी है, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा। हंड्रेड प्लस में ट्वेंटी है ना प्रॉफिट, वन ट्वेंटी मल्टीप्लाई में हमारे सेलिंग प्राइस क्या है four thousand eight hundred rupees. तो कैंसिल करें, जीरो से जीरो, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट और ये जीरो। अब हंड्रेड का फोर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा four thousand rupees, four thousand rupees. ये हमारे क्या निकल गया यहाँ से, कॉस्ट प्राइस आ गई फर्स्ट रेडियो की। सेकंड का निकालेंगे हम, अब क्या फाइंड करेंगे second, second radio, second radio का हमारा क्या है, सेलिंग प्राइस क्या है, यही है सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस हमारा दे रखा है four thousand eight hundred rupees. Loss इसके अंदर क्या दे रखा है, लॉस, लॉस हमारा दे रखा है ट्वेंटी परसेंट का। हम यहाँ से क्या फाइंड करेंगे, कॉस्ट प्राइस फाइंड करेंगे ना, कॉस्ट प्राइस हम करेंगे सीपी। तो हमारा फॉर्मूला होता है हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड माइनस में लॉस परसेंट और मल्टीप्लाई में सेलिंग प्राइस। तो हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड माइनस में लॉस, लॉस हमारा ट्वेंटी है, हंड्रेड में से ट्वेंटी लेस करेंगे तो एटी आएगा, एटी और मल्टीप्लाई में क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस four thousand eight hundred. तो जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो, एट सिक्स जा फोर्टी एट और ये जीरो, हंड्रेड का सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आएगा ये सिक्स हंड्रेड रुपीज। अब टोटल सीपी हमारे क्या हो जाएगा, total cost price, total cost price हमारी क्या हो जाएगी फोर थाउजेंड प्लस में सिक्स थाउजेंड, ये हमारी क्या होगी टेन थाउजेंड।
रुपीज। और हमारा सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा? सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस हो जाएगा, एक रेडियो का है फोर थाउजेंड एट हंड्रेड, तो टू का निकालना है तो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा nine thousand six hundred rupees. अब हम क्या निकाल देंगे, हमें प्रॉफिट परसेंटेज और लॉस परसेंटेज। अब हमारा सीपीए है और एसपीए है तो हम क्या निकाल देंगे, हमने क्या किया, परचेज किया टेन थाउजेंड रुपीज का और सेल कर दिया nine thousand six hundred rupees का, तो हमें क्या हुआ, लॉस हुआ ना। तो क्या करेंगे, अब लॉस निकालेंगे। लॉस यानी हमारी कॉस्ट प्राइस दे दी, गिवन है जो हमने फाइंड किया है टेन थाउजेंड, सेलिंग प्राइस हमारी है नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो हमें यहां से लॉस हुआ तो लॉस निकाल देंगे। यहां से लॉस कितने का, फोर हंड्रेड रुपीज का, फोर हंड्रेड का हमें क्या हुआ, लॉस, लॉस हुआ। अब क्या फाइंड करेंगे, लॉस परसेंटेज फाइंड करना है। लॉस, लॉस परसेंटेज का फॉर्मूला होता है लॉस अपॉन में कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस हमने निकाली है टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई में हंड्रेड, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल और टू जीरो से two zero cancel. Loss percentage क्या होगा, loss percent is equal to four percent, क्या होगा, फोर परसेंट का लॉस हुआ। देखो टू रेडियो थे, एक की जो कीमत थी उसने बेचा four thousand eight hundred rupees का, एक पे ट्वेंटी परसेंट का गेन हुआ यानी प्रॉफिट हुआ, दूसरे पे ट्वेंटी परसेंट का लॉस हुआ। तो बताना था कि फाइंड द गेन और loss percent in the whole transaction. तो हमने क्या किया, फर्स्ट रेडियो है उसके ऊपर सेलिंग प्राइस हमारा गिवन था four hundred, four thousand eight hundred rupees, हम और गेन है ट्वेंटी परसेंट का, हमने यहाँ से कॉस्ट प्राइस निकाली। कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड प्लस में प्रॉफिट परसेंटेज मल्टीप्लाई में सेलिंग प्राइस, तो हंड्रेड अपॉन में वन ट्वेंटी कैसे आया, हंड्रेड प्लस में ट्वेंटी प्रॉफिट का, तो ये हमारे क्या आ गया फोर थाउजेंड रुपीज। सेकेंड पे हमने सेलिंग प्राइस है हमारा और दे रखा है और लॉस भी दे रखा है, तो फॉर्मूला वही है, एटी कैसे है, हंड्रेड में से ट्वेंटी का लॉस था माइनस कर दिया, तो ये हमारा आ गया सिक्स थाउजेंड रुपीज। अब ये भी हमारा कॉस्ट प्राइस निकला और ये भी कोई ये फर्स्ट रेडियो का ये सेकंड का है, टोटल कॉस्ट प्राइस हमारा क्या हो गया, दोनों को प्लस कर देंगे तो टेन थाउजेंड और एसपी क्या हो जाएगा, एक रेडियो का था हमारा 4800, टू का निकालेंगे तो डबल हो जाएगा 9600। अब ये हमारा कॉस्ट प्राइस आ गया 10,000, सेलिंग प्राइस आ गया 9600। हमें लॉस हुआ ना, कोई चीज हमने परचेज की 10,000 की और बेच दी 9600 की, तो हमें लॉस हो गया 400 रुपीज का। लॉस परसेंटेज निकाल दिया, लॉस अपॉन में कॉस्ट प्राइस मल्टीप्लाई में 100। Thank you.